पिछले दिनों डाल्टेंगन धर्मपरांद और गुमला धर्मपरांद के नए बिशप का भिशेक कराया गया इस दोरान 14 जन्वरी को डाल्टेंगंज धर्म परांग के नौन्युक्त धर्माध्यक्ष थियोडोर मस्करेन हांस का डाल्टेंगंद पल्ल शांती की महरानी के महागरिया घर परांगन में स्वागत किया गया सबसे पहले नौनिक धर्मा धक्ष ने अपने बदस्थापन के बाद पहले बार 13 जनुरी को शाम 6 बजे परली में आगमर हुआ डाल्टेंगर्च के परली प्रोहिद फादर मौरिस कुजूर और फादर फिब्यानिस सिंदूरिया ने बिलकर फूल बुच्छ दे कर उनका स्वागत किया परली के बाकी सदर से खुशी से नाच कर पके गड़ के बिशफ खौस तक ले गए और उनका पैर्ट होकर बिशफ खौस में उनका स्वागत किया गया 14 जनुरी 24 की सुबा 8 बिले बिशफ स्वामी ने धन्यवादी मिस्था बनीदान अर्पित किया उसले ने संदेश में कहा कि पर्भु के प्यार में दूसरों की और अच्छा वहवार ही सेवा है जो पर्भु का मंदिर बनाना चाहते हैं वो दूसरों की भलाई देखना चाहते हैं मिस्था के बाद छोटा स्वागत समारों आइडित किया गया है जिसकी शुरुआत परातना नाच के साथ की गई कैथलिक सभा युवस और रुस्विस सबने मिलका स्वागत और बरहाई दी इस समारों में बिशर स्वामी के अलावा डाल्टिंगन परली प्रोहित फादर मारिस खुजूर, सहाय परली प्रोहित फादर मायकर खुजूर, सीट्स ओफ होप के निदेशक फादर मार्टिन, डाल्टिंगन धर्म परांत के सिक्षा निदेशक फादर संजेगित, आपको पता है कि पिछले दिनों ही दाटिंगें धनपरांद के अस्थाई धर्मध्यक्ष के तौर पर विशप थियोडोर को जिम्मेदारी दी गई है आपको बता दे हैं कि 14 जन्वरी के दिन यानि रविबार के दिन बिशप थियोडोर ने अपने ड्राइवर मिस्टर राजन बढ़ा के गाउं अंबा दोह के जंगल में उनके माता कल्यानी मिच और पिता अलोविश बढ़ा के पचासवी साथी के शाल गिरह में भाग लेकर प सब वरिदान पढ़ना चाहते थे लेकिन राजन बढ़ा ने उन्हें कभी नहीं बताया क्योंके माता पिता का शादी साल गिरह है राजन बढ़ा से पूछने पर उन्हें कहा है मैंने कभी नहीं सोचा था कि बिशप मेरे घर पहुँचे गए पुरे गाउं को अपने गाउ रुजूर चैंजवा पल्ली के पल्ली प्रोहिट फादर एमानुएल और तीन धर बहने तत्र गाउं के विश्वासी पस्तित थे